अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस करना है difference between NTN and FTN, number two zero rated supply versus exempted supply and number three refund of sales tax. अगर आप inspector inland revenue के रिटन टेस्ट इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें। तो आज का जो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट हमारा था एनटीएन और एफटीएन के दरमियान डिफरेंस क्या है। एनटीएन को डिस्कस करते हैं, इसका एब्रीवेटेड फॉर्म है नेशनल टैक्स नंबर। कोई भी पाकिस्तानी रेजिडेंट जो जिसकी सालाना आमदनी एफबीआर के रूल्स के मुताबिक, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स के मुताबिक चार्जेबल टू टैक्स हो जाती है सालाना आमदनी, तो उसको जब रजिस्टर किया जाता है तो रजिस्टर करने के साथ उसको एक नंबर अलॉट किया जाता है जिसको नेशनल टैक्स नंबर कहते हैं। ये हर इंडिविजुअल का एक डिफरेंट नंबर होता है और इसी नंबर के तहत जो है जो टैक्स पेयर होते हैं वो एफबीआर की वेबसाइट पर अपने टैक्स की जो लिस्ट है, टैक्स को रिव्यू कर सकते हैं। इसी तरह जो एफटीएन है, एफटीएन का मतलब फ्री टैक्स नंबर होता है और ये गवर्नमेंट के इदारों को, गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस को अलॉट किया जाता है। तो जितने भी फेडरल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के इंस्टीट्यूशन काम कर रहे हैं उनको एक नंबर अलॉट कर दिया जाता है जिसको एफटीएन कहते हैं और एफटीएन होल्डर जो है वो टैक्स पे नहीं करता, वो टैक्स एग्जेम्प्ट होता है। उनकी जितनी भी आमदनी होती है, टोटल सालाना ईयरली इनकम होती है, वो टू गवर्नमेंट को वो कमा कर देते हैं। तो चाहे वो इंडिपेंडेंट बॉडीज़ हैं उनको टैक्स नंबर जो है ये अलाट कर दिया जाता है, फ्री टैक्स नंबर। और फ्री टैक्स नंबर एक किस्म का उनके पास एक सबूत है कि वो टैक्स पे नहीं करते। उनकी टोटल आमदनी, उनकी टोटल सालाना ईयरली इनकम जो होती है वो चार्जेबल टू टैक्स नहीं होती। एनटीएन और एफटीएन में बेसिक डिफरेंस यही है कि एनटीएन जो है वो इंडिविजुअल्स को अलॉट किया जाता है, जबकि एफटीएन जो है वो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस को अलॉट किया जाता है। इस गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस में लोकल गवर्नमेंट भी शामिल है, प्लस जो है वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस ये भी शामिल हैं। अब हम बात करते हैं exempted supply versus zero rated supply. Exempted supply के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि sales tax is chargeable on all locally produced and imported goods. अच्छा, जो सेल्स टैक्स होता है उसकी वो हर तरह की गुड्स पर जो है, गुड्स की सप्लाई पर जो है अप्लाई होता है, चाहे वो लोकली प्रोड्यूस्ड हैं विद इन the country, चाहे वो इंपोर्टेड गुड्स हैं। इंपोर्टेड गुड्स की जो सप्लाई होगी तो उस पर भी ये टैक्स, सेल्स टैक्स लागू होता है। एक्सेप्ट जो है यहाँ पर ये एग्जाम्पशन स्टार्ट होती है कि इस तरह की जो गुड्स हैं उनकी जो सप्लाई होगी उन पर टैक्स पे नहीं किया जाएगा। उनमें कौन से हैं? Number one computer software, number two जो है poultry feeds, number three medicine, number four जो है यहाँ पर unprocessed agriculture produce of Pakistan and other goods specified in six sixth schedule of sales tax उन्नीस सौ नब्बे।
तो तमाम गुड्स की जो सप्लाई है वो चार्जेबल टू टैक्स होती है सिवाय computer software, poultry feeds, medicine या अनप्रोसेस्ड एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स होती हैं विद इन the country जो प्रोड्यूस की जाती हैं उन पर टैक्स, सेल्स टैक्स जो है वो अप्लाई नहीं होता। आप कह सकते हैं कि ये एग्जेम्पशन है, इनको एग्जेम्पशन मिल चुकी है, ये एग्जेम्प्ट होती हैं। यानी ऐसी तमाम प्रोडक्ट्स जिनकी सप्लाई पर आपको टैक्स पे नहीं किया जाता, नहीं करना पड़ता, वो तमाम जो है वो एग्जेम्प्टेड गुड्स कहलाती हैं। इसी तरह जो है वो ज़ीरो रेटेड, जो ज़ीरो रेटेड सप्लाई होती है उसका मतलब ये होता है कि उसके लिए सबसे पहले आपको ये देखना पड़ता है कि इनपुट टैक्स क्या था, ये लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, प्लस जो है आउटपुट टैक्स क्या होता है। इनपुट टैक्स जो है, अगर फ़र्ज़ करें आपने मैन्युफैक्चरिंग करनी है, मैन्युफैक्चरिंग के लिए आपको रॉ मटेरियल परचेज़ करना पड़ता है। किसी भी चीज़ की परचेजिंग या एक्वायर करते हुए जब आपको टैक्स दे देना पड़ता है, टैक्स पे करना पड़ता है, तो उस वक्त जो टैक्स होगा वो इनपुट टैक्स होगा आपकी तरफ से। इसी तरह जब किसी चीज़ की जब सप्लाई करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज की, तो सप्लाई करते हुए जो टैक्स दिया जाता है वो आउटपुट टैक्स कहलाता है। अच्छा, ज़ीरो रेटेड सप्लाई का मतलब ये होता है कि जो सप्लाई आप कर रहे हैं आउटपुट टैक्स है वो आपका ज़ीरो परसेंट के हिसाब से। अब ज़ीरो परसेंट के हिसाब से तो वो नील ही हुआ, लेकिन बात यह है कि ज़ीरो रेटेड अप्लाई कब होता है। अब फ़र्ज़ करें आप ऐसी प्रोडक्ट्स की सप्लाई कर रहे हैं जिन पर ऑलरेडी इनपुट टैक्स आप पे कर चुके हैं, उनके रॉ मटेरियल की सूरत में या इनपुट सर्विसेज की सूरत में आप टैक्स पे कर चुके हैं। अब आपने फाइनल गुड्स, फिनिश्ड गुड्स की जो है वो सप्लाई करनी है, तो फिनिश्ड गुड्स की सप्लाई करते हुए आपको ज़ीरो परसेंट टैक्स चार्ज किया जाएगा क्योंकि ऑलरेडी इनके ऊपर आप इनपुट टैक्स पे कर चुके हैं। तो ये डिफरेंस था एग्जेम्प्टेड सप्लाई और ज़ीरो रेटेड सप्लाई के अंदर। ज़ीरो रेटेड सप्लाई में याद रखें उन तमाम प्रोडक्ट्स की सप्लाई होती है जिनका इनपुट टैक्स ऑलरेडी पे किया जा चुका है, जबकि आउटपुट टैक्स जो है वो पे इनका नहीं किया जाता। अब हम बात करते हैं रिफंड ऑफ सेल्स टैक्स। अब सेल्स टैक्स जो है वो इनपुट भी टैक्स लग चुका है प्रोडक्ट्स पर और आउटपुट टैक्स भी लग चुका है, तो रिफंड ऑफ सेल्स टैक्स यानी सेल्स टैक्स को रिफंड भी किया जाता है या नहीं किया जाता, और किया जाता है तो वो किस तरह की प्रोडक्ट्स पर सेल्स टैक्स को रिफंड किया जाता है। अच्छा, यहाँ पर अगर आपका जो इनपुट टैक्स आपने पे किया था वो एक्सीड कर जाता है आपके टोटल आउटपुट टैक्स से, यानी आपने जब चीज़ों को परचेज़ किया था, एक्वायर किया था, तो उस वक्त जो आपने टैक्स पे किया था जिसको आप इनपुट टैक्स कहते हैं, और अब आप जब चीज़ों की सप्लाई कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज की, वो जो टैक्स बनता है वो कम है किस टैक्स से, इनपुट टैक्स से। इनपुट टैक्स आपका एक्सीड कर जाता है टोटल आउटपुट टैक्स से, तो फिर आपका जो डिफरेंस होगा ये टैक्स का, ये वापस एफबीआर की तरफ से आपको रिफंड हो जाएगा। और ये रिफंड कब होगा, विद इन 45 डेज़।
तो अब इसकी वजह क्या है कि इनपुट टैक्स जो है वो एक्सीड कैसे कर जाता है। आउटपुट टैक्स से इनपुट टैक्स एक्सीड करने की दो वजूहात हो सकती हैं। एक तो आपका जो है वो एक्सपोर्ट्स हैं, यानी एक्सपोर्ट्स में कमी बेशी की वजह से आपके जो आउटपुट टैक्स है वो कम बनता है, इनपुट टैक्स आपका ज़्यादा बनता है। इसी तरह दूसरा जो है वो आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप सप्लाई कर रहे हैं उन पर ज़ीरो रेटेड जो है वो रेट, ज़ीरो रेट के हिसाब से उन पर टैक्स अप्लाई हो रहा है जो कि ना होने के बराबर है। इस पर ऑलरेडी जो है वो आप इनपुट टैक्स जो है पे कर चुके हैं। इस तरह जो टोटल जो टैक्स होगा उसमें से आपने आपका जो डिफरेंस है इनपुट और आउटपुट का जो टैक्स होगा उसको आपको वापस रिफ़ंड कर दिया जाता है। और रिफ़ंड कब किया जाएगा? विद इन फोर्टी फाइव डेज़। तो ये आज का टॉपिक था जिसमें दोबारा से रिव्यू कर देते हैं कि difference between N T N and F T N हमने सीखा है, प्लस ज़ीरो रेटेड सप्लाई और एग्जेम्प्टेड सप्लाई में क्या डिफरेंस है, and number three refund of sales tax, sales tax को रिफंड किस तरह किया जाता है। आपसे गुजारिश है आखिर में कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जॉब से रिलेटेड जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट हैं या अपकमिंग जॉब्स हैं उनके हवाले से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आप तक बर वक्त आसानी से पहुंचे। प्लस आपको अकाउंटिंग के सीरीज़ के जो लेक्चर हैं वो भी इस चैनल पर मिल सकते हैं। Thank you.